अठारह तारीख तक जो भी माननीय सदस्य या माननीय जनप्रतिनिधि या माननीय कोई भी व्यक्ति इसमें नामांकन दाखिल करना चाहते हैं, वो 18 तारीख को तीन बजे तक नामांकन दाखिल कर सकते हैं।
बिहार विधान परिषद के दो रिक्त पदों के लिए अलग अलग उपचुनाव हेतु भारत निर्वाचन आयोग द्वारा प्रेस नोट निर्गत किया गया है। बिहार विधान परिषद के उक्त दोनों उपचुनाव के लिए भारत निर्वाचन आयोग द्वारा प्रमंडलीय आयुक्त पटना संजय कुमार अग्रवाल को निर्वाची पदाधिकारी अधिसूचित किया गया है। इनके कार्यों में सहयोग प्रदान करने हेतु सहायक निर्वाची पदाधिकारी के रूप में उपनिदेशक खाद्य पटना प्रमंडल धीरेंद्र झा, अपर समाहर्ता राजस्व पटना राजीव श्रीवास्तव, निदेशक बिहार विधानसभा भूदेव राय कार्य करेंगे। दोनों उपचुनाव के सफल एवं सुचारू संचालन हेतु निर्वाची पदाधिकारियों ने अधिकारियों के साथ बैठक कर आवश्यक निर्देश दिए। बिहार विधान परिषद के दोनों रिक्त पदों के लिए निर्वाची पदाधिकारी सह प्रमंडलीय आयुक्त पटना संजय कुमार अग्रवाल के कार्यालय कक्ष में नाम निर्देशन पत्र दाखिल किए जाएंगे। इस अवसर पर विधि व्यवस्था संधारण हेतु निर्वाची पदाधिकारी ने जिलाधिकारी पटना एवं वरीय पुलिस अधीक्षक पटना को पर्याप्त संख्या में दंडाधिकारी, पुलिस पदाधिकारी एवं सुरक्षा बलों की प्रतिनियुक्ति करने का निर्देश दिया है। साथ ही साथ सीसीटीवी कैमरा और वीडियोग्राफी की समुचित व्यवस्था सुनिश्चित कराने का निर्देश दिया गया है। कोविड-19 के संक्रमण की स्थिति को देखते हुए सिविल सर्जन पटना को निर्वाची पदाधिकारी के कक्ष के बाहर एवं अंदर प्रतिदिन सैनिटाइजेशन कराने एवं कार्यालय कक्ष हेतु पर्याप्त संख्या में सैनिटाइजर की व्यवस्था करने का निर्देश दिया गया है। साथ ही नाम निर्देशन दाखिल करने वाले अभ्यर्थी, उनके प्रस्तावक, उनके समर्थकों का थर्मल स्क्रीनिंग कराने एवं सैनिटाइज करने के उपरांत ही मुख्य द्वार पर प्रवेश करने की अनुमति प्रदान करने का निर्देश दिया गया है। बिना मास्क का प्रवेश वर्जित रहेगा। बिहार विधान परिषद के दो रिक्त पदों के लिए होने वाले अलग-अलग उपनिर्वाचन के लिए आरओ सेल एवं कोषांगों का गठन किया गया है। कोषांग के कार्यों के सुचारू संपादन हेतु अधिकारियों एवं कर्मियों की प्रतिनियुक्ति की गई है।
देखिए, विधान परिषद चुनाव के लिए दो सीटों के लिए अलग अलग आज अधिसूचना जारी की गई है। एक सीट श्री विनोद नारायण झा के पद की रिक्ति के कारण हुई है और दूसरी सीट श्री sushil kumar modi जी के पद रिक्ति के कारण हुई है। इन दोनों पदों पर अलग अलग चुनाव कराए जाने का निर्देश प्राप्त हुआ है और दोनों के लिए आज के लिए आज से नामांकन प्रारंभ भी हो गया है। आज अधिसूचना जारी कर दी गई है और 18 तारीख तक जो भी माननीय सदस्य या माननीय जनप्रतिनिधि या माननीय कोई भी व्यक्ति इसमें नामांकन दाखिल करना चाहते हैं, वो 18 तारीख को तीन बजे तक नामांकन दाखिल कर सकते हैं और 19 तारीख को इसकी स्क्रूटनी की जाएगी और 21 तारीख तक नाम वापसी की तिथि है।
और इसके बाद यदि आवश्यक हुआ तो 28 तारीख को चुनाव की तिथि है, निर्वाचन करवाया जाएगा। और इसके लिए कोविड प्रोटोकॉल सहित जो भी आचार संहिता है या भारत निर्वाचन आयोग के प्रावधान है वो सभी लागू होंगे। नामांकन आयुक्त कार्यालय पटना के इसी कक्ष में लिए जाएंगे। जो भी व्यक्ति नामांकन दाखिल करना चाहते हैं वो 11 से 3 बजे की अवधि में यहाँ पर आकर के नामांकन दाखिल कर सकते हैं। मेरी उपस्थिति में सहायक निर्वाची पदाधिकारी को भी प्राधिकृत किया गया है ताकि नामांकन में किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं हो। और इसके लिए कोविड प्रोटोकॉल को ध्यान में रखते हुए जो नियम लागू हैं वो सभी नियम इस पर लागू रहेंगे।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।